नमस्कार साथियों, Law Order and Civil Rights YouTube channel में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। दोस्तों, रोज की भांति आज हम फिर लेकर आए हुए हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट current affairs मार्च 2019। साथियों, आपके लिए current affairs कितना ज़रूरी है ध्यान रखिएगा। जिस तरह से जीवन के लिए सांस ज़रूरी है, वैसे ही किसी कंपटीशन को क्रैक करने के लिए, क्लियर करने के लिए current affairs उतना ही ज़रूरी है। साथियों, 10 से 15 प्रश्न, कभी-कभी 25 से 30 प्रश्न भी पूछे जाते हैं current affairs और जनरल नॉलेज। जो स्टूडेंट या जिन स्टूडेंट को सबसे ज़्यादा current affairs में रुचि रहता है, वही बच्चा बड़े से बड़े एग्जामिनेशन को क्लियर करता है। ये सिद्ध हो चुका है और ये शोध में भी पाया गया है। यदि आपका interest general knowledge and current affairs में नहीं है तो मान के चलिए आपके साथ में कुछ न कुछ प्रॉब्लम है ही। इसलिए यदि आप बहुत अच्छे पद पर सक्सेस होना चाहते हैं तो आप current affairs और जनरल नॉलेज के प्रति ध्यान दीजिए और हो सके तो आप रोज 20 प्रश्न याद करें। Daily current affairs and general knowledge आपको याद करना ही पड़ेगा। यदि याद नहीं करते हैं तो मान के चलिए आप सक्सेस नहीं हो सकते। इसलिए आपको किसी भी एग्जाम में सक्सेस दिलाने के लिए हम इस चैनल को स्थापित किया है और आपको हम रोज एक वीडियो जरूर अपलोड करते हैं। आइए हम जानते हैं सीधे प्रश्न में आज क्या दिया हुआ है। आइए देखते हैं दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या है। सशस्त्र बलों के सर्वोच्च सर्वोच्च कमांडर कौन है? कौन होते हैं सर्वोच्च कमांडर सशस्त्र बलों के? जनरल बिपिन रावत, जो वर्तमान सभा में सेना प्रमुख हैं। बी है देश के राष्ट्रपति, या सी है देश के प्रधानमंत्री, या डी है रक्षा मंत्री। कौन होते हैं सशस्त्र बलों के सर्वोच्च कमांडर? शायद आपको जानकारी होगा, लेकिन बहुत सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं जनरल बिपिन रावत को, जो सेना प्रमुख हैं, यानी कि थल सेना के अध्यक्ष हैं, उनको मान रहे हैं कि ये सर्वोच्च कमांडर है, लेकिन नहीं, राष्ट्रपति होते हैं। तीनों बलों के प्रमुख राष्ट्रपति होते हैं।
आइए क्वेश्चन नंबर टू, परम विशिष्ट सेवा पदक राष्ट्रपति ने किसे प्रदान किया? जनरल विपिन रावत। विपिन हो गया, विपिन रावत है। बी है सिपाही ब्रह्मपाल सिंह, सी है राजेंद्र कुमार नैन या डी है रविंद्र धनवड़े। ध्यान रखिएगा, हम इसको थोड़ा एक्सप्लेन कर दे रहे हैं। सशस्त्र बलों के सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 14 मार्च को सशस्त्र बलों के कर्मियों को कीर्ति चक्र, शौर्य चक्र के साथ कई अन्य सेवा पदक प्रदान किए। परम विशिष्ट सेवा पदक सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत को परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया। कीर्ति चक्र राजपूत रेजिमेंट के सिपाही ब्रह्मपाल सिंह मरणोपरांत, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के कांस्टेबल राजेंद्र कुमार नैन मरणोपरांत और जाट रेजिमेंट के मेजर तुषार गौबा को कीर्ति चक्र प्रदान किया गया है। और शौर्य चक्र के रूप में राष्ट्रपति ने रविंद्र धनवड़े को मरणोपरांत शौर्य चक्र से सम्मानित किया है। साथियों, इसका सही आंसर सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति की सैनिक शक्ति को कौन कटौती कर सकता है? कांग्रेस या संसद, house of senate, house of representative या राष्ट्रपति के मंत्रिपरिषद। ध्यान रखिएगा, इसको जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। कांग्रेस को ही पार्लियामेंट कहा जाता है और उसके जो अपर हाउस है हाउस ऑफ सीनेट है और जो निचला सदन है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है और साथ ही साथ राष्ट्रपति के खुद का अपना निजी मंत्री परिषद होता है। हम आपको एक्सप्लेन कर दें, अमेरिकी सीनेट ने यमन में सऊदी अरब नित युद्ध प्रयास को दिया जाने वाला समर्थन समाप्त करने के लिए मतदान किया। सीनेट ने सीनेट के सांसदों ने राष्ट्रपति की युद्ध शक्तियों में ऐतिहासिक कटौती करने की 13 मार्च को मंजूरी दी। इसमें ट्रंप को निर्देश दिया गया कि वह 30 दिनों में यमन में युद्ध कार्य में तैनात अमेरिकी सशस्त्र बलों को हटाए। अब यह प्रस्ताव डेमोक्रेटिक पार्टी के नेतृत्व वाली प्रतिनिधि सभा में जाएगा। शायद आपको आंसर मिल गया होगा। ध्यान रखिएगा, अमेरिकी राष्ट्रपति की सैनिक शक्ति को कटौती कर सकता है हाउस ऑफ सीनेट। ये बी आंसर सही है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यूरोपीय संघ में ब्रिटेन को छोड़कर कितने देश हैं? यहाँ पर 27, 28, 17 या 18। ध्यान रखिएगा कितना देश है।
ये आपको बता दें, पूरा डिटेल बता दें, आपको उसका उत्तर ढूंढना है। ब्रिटेन में सांसदों ने यूरोपीय संघ से अलग होने, जिसको ब्रेग्जिट कहते हैं, यानी कि यूरोपीय संघ से अलग होने को ब्रेग्जिट कहते हैं, कि समय सीमा बढ़ाने के पक्ष में, समय सीमा बढ़ाने के पक्ष में मतदान किया। यह समय सीमा 29 मार्च को समाप्त हो रही है। ब्रिटेन की संसद हाउस ऑफ कॉमन्स में पेश प्रस्ताव के पक्ष में 412 और विपक्ष में 202 वोट पड़े। हालांकि ब्रेग्जिट की समय सीमा बढ़ाने के लिए यूरोपीय संघ के सभी 27 देशों की सहमति की जरूरत होगी। याद आ गया होगा, ये आंसर सही है। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। फ्रांस किस देश से नाराज है? फ्रांस किस देश से नाराज है? भारत, कनाडा, अमेरिका या चीन? आपको सही आंसर चुनना है, हम एक्सप्लेन कर दे रहे हैं। फ्रांस ने आतंकवाद के खिलाफ भारत की लड़ाई के समर्थन में 15 मार्च को आतंकवादी संगठन जैश ए मोहम्मद के सरगना मसूद अजहर की सभी संपत्तियों को फ्रीज करने की घोषणा की है। फ्रांस ने यह निर्णय अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित करने के संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में प्रस्ताव पर चीन द्वारा वीटो लगा देने के बाद लिया है। चीन के वीटो से नाराज संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के सदस्यों ने चीन को अन्य कदम उठाने की चेतावनी दी है। दोस्तों, शायद आपको इसका सही आंसर मिल गया होगा। फ्रांस किस देश से नाराज है? चीन से। क्यों नाराज है? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में उन्होंने पाकिस्तान का सपोर्ट करते हुए वीटो किया है। आइए हम next क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन, अल नूर मस्जिद किस देश में स्थित है? भारत, न्यूजीलैंड, इंग्लैंड या बांग्लादेश? शायद आपको पता होगा अल नूर मस्जिद किस देश में स्थित है। शायद आप इसका आंसर दे रहे होंगे, हम एक्सप्लेन कर देते हैं। न्यूजीलैंड में 15 मार्च को मध्य क्राइस्ट क्राइस्ट चर्च स्थित अल नूर मस्जिद में आतंकवादियों ने हमला कर दिया। इस हमले में कई लोगों की मौत हो गई। यह हादसा उस समय हुआ जब लोग मस्जिद में जुमे की नमाज कर रहे थे। शायद आपको उत्तर मिल गया होगा, अल नूर मस्जिद न्यूजीलैंड में स्थित है और न्यूजीलैंड में ध्यान रखिएगा आतंकवादियों ने हमला कर दिया और उस समय हमला किया जब लोग मस्जिद में जुमे की नमाज कर रहे थे। बी आंसर सही है। आइए next क्वेश्चन ध्यान देते हैं। बांग्लादेश न्यूजीलैंड मैच क्या रद्द हो गया? क्यों रद्द हुआ? क्यों है वो? क्या लिख दिया है? क्यों रद्द हुआ? आतंकवादी हमले के कारण या बारिश के कारण या दोनों देशों के राजनयिक विद्वेष के कारण या उपरोक्त में से कोई नहीं। ध्यान रखिएगा, आतंकी हमले की वजह से बांग्लादेश न्यूजीलैंड के बीच 16 मार्च से शुरू होने वाला तीसरा और अंतिम टेस्ट मैच रद्द कर दिया गया। न्यूजीलैंड का दौरा कर रही बांग्लादेश क्रिकेट टीम इस आतंकी हमले में सुरक्षित बचने में कामयाब रहे।
जब हमला हुआ उस समय बांग्लादेश की टीम मस्जिद में प्रवेश करने ही वाली थी। ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर आपको मिल गया है। है, इसका सही आंसर क्या है? आतंकी हमला के कारण बांग्लादेश न्यूजीलैंड का जो तीसरा मैच है वो रद्द हो गया है। साथियों, इस तरह से आपको नोट्स बनाना है और अध्ययन करना है। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। next क्वेश्चन है, किसने आईडीबीआई बैंक के साथ इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण प्रक्रिया प्रारंभ की है? आईडीबीआई आईडीबीआई बैंक के साथ इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण प्रक्रिया प्रारंभ की है। भारत सरकार, भारतीय जीवन बीमा निगम या कोई अंग्रेजी कंपनी है या रिलायंस कंपनी? क्या आंसर सही है? याद रखिएगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने आईडीबीआई बैंक को निजी क्षेत्र के बैंक की श्रेणी में रख दिया है। याद रखिएगा, भारतीय जीवन बीमा निगम द्वारा आईडीबीआई बैंक में बहुलांश हिस्सेदारी के अधिग्रहण के बाद यह कदम उठाया है। एलआईसी ने आईडीबीआई बैंक में इक्यावन फीसदी हिस्सेदारी का अधिग्रहण प्रक्रिया जनवरी 2019 में पूरा किया था। आईडीबीआई बैंक को आरबीआई के तत्काल सुधारात्मक कार्रवाई रूपरेखा के अंतर्गत रखा गया है। यह कंपनियों को दिए जाने वाले कर्ज तथा शाखा विस्तार, वेतन वृद्धि या अन्य नियमित गतिविधियों पर रोक लगाता है। शायद आपको आंसर मिल गया। एलआईसी इसका सही आंसर है। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। किस क्रिकेटर पर लगा आजीवन प्रतिबंध सुप्रीम कोर्ट ने हटा दिया है? याद रखिएगा, एस श्रीसंत, अजित चंदीला या अंकित चौहान या उपरोक्त सभी। ये तो बहुत ही सरल प्रश्न है, फिर भी बता देते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने 15 मार्च को भारतीय क्रिकेटर एस श्रीसंत पर लगा आजीवन प्रतिबंध हटा दिया है। कोर्ट ने भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड से उनकी सजा पर पुनर्विचार करने के लिए कहा। श्रीसंत को अजीत चंदीला और अंकित चौहान के साथ 2013 में इंडियन प्रीमियर लीग के दौरान स्पॉट फिक्सिंग के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। कोर्ट ने हालांकि श्रीसंत को अभी भी मैच फिक्सिंग का दोषी माना है। साथियों, एस श्रीसंत को सुप्रीम कोर्ट ने आजीवन प्रतिबंध से हटा दिया है। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर विश्व उपभोक्ता दिवस 2019 की थीम है विश्वसनीय ग्राहक, विश्वसनीय उत्पाद, विश्वसनीय स्मार्ट उत्पाद या जागो ग्राहक जागो। ध्यान रखिएगा, प्रत्येक वर्ष 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य उपभोक्ताओं या ग्राहकों को उनके हितों के लिए बनाए गए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम और उनके अंतर्गत आने वाले कानूनों की जानकारी देना है। 15 मार्च उन्नीस यानी कि 1993 ऑफ द 15 मार्च को पहली बार यह दिवस मनाया गया था। विश्व उपभोक्ता दिवस 2019 का विषय है विश्वसनीय स्मार्ट उत्पाद, ट्रस्टेड स्मार्ट प्रोडक्ट्स है। ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर सी आंसर सही है, विश्वसनीय स्मार्ट उत्पाद। आइए हम next क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं। next क्वेश्चन, बाकू किस देश में है? अजरबैजान, इराक, सीरिया या जॉर्जिया? कहाँ पर है? आपको बताना है इसका सही आंसर। आपको सही आंसर बताना है। कहाँ पर है बाकू? बाकू राजधानी है किस देश का? अजरबैजान की राजधानी है दोस्तों। और, और ये जो है यहाँ पर अभी बहुत ही चर्चित रहा है। शायद आपने इसका आंसर चयन कर लिया है, अजरबैजान। अजरबैजान का जो सबसे बड़ा सिटी और कैपिटल है वो बाकू है। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। दीपा कर्माकार क्या है? जिमनास्ट, कलाकार, कारपोरेट के विख्यात महिला या शेयर के विशेषज्ञ? शायद आप इसका आंसर सही दे सकते हैं। दीपा कर्माकार विश्व कप के क्वालिफाइंग दौर में पहुंच गई है। ये भारतीय दीपा कर्माकार एक जिमनास्ट है जो अजरबैजान में के बाकू में आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक विश्व कप के क्वालिफाइंग दौर में तीसरा स्थान हासिल कर वाल्ट स्पर्धा के फाइनल में जगह बना ली है। दीपा बैलेस्ट बीम स्पर्धा में शामिल लेगी। ध्यान रखिएगा, ये जिमनास्ट है। दीपा कर्माकार के बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है, इसको जरूर टिक लगा लीजिएगा और इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट के रूप में रखा जाए। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। next क्वेश्चन है, 7 मार्च 2019 को क्या दिवस मनाया गया? क्या दिवस मनाया गया? आयुर्वेद दिवस। आयुर्वेद दिवस मनाया गया था क्या, या फिर जन औषधि दिवस, या फिर बैंक दिवस, या फिर कैंसर दिवस? क्या दिवस बनाया गया था आपको बताना है। इसका सही आंसर जन औषधि दिवस तो नहीं मनाया गया था, मुझे लगता है जन औषधि दिवस ही मनाया गया था दोस्तों। इसका आंसर सही है, 7 मार्च 2019 को जन औषधि दिवस मनाया गया था। ये है क्वेश्चंस। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। किस खिलाड़ी ने वनडे मैच से संन्यास लेने की घोषणा की है? हाशिम अमला, फाफा डू प्लेसिस या इमरान ताहिर या डेल स्टेन?
किसने वनडे क्रिकेट में संन्यास लेने की घोषणा की है? किसने किसने घोषणा की है दोस्तों? शायद आपने आंसर चुन लिया होगा। हम आपको बता रहे हैं इसका सही आंसर ये है इमरान ताहिर। इमरान ताहिर सही आंसर है दोस्तों। कहाँ के खिलाड़ी है इमरान ताहिर? शायद आप जानते होंगे साउथ अफ्रीका का। साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी हैं और इन्होंने इमरान ताहिर ने वनडे मैच से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। साथियों, आप इस तरह से अध्ययन करेंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप सफल होंगे ही। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। भगवान महावीर के प्रथम शिष्य कौन थे? भगवान महावीर के प्रथम शिष्य कौन थे? आनंद, जमाली, स्थल बाहु या भद्रबाहु कौन थे? शायद आपको पता होगा। भगवान महावीर के प्रथम शिष्य कौन थे? आनंद, जमाली, स्थल बाहु या भद्रबाहु? शायद आपको पता होगा। इसका सही आंसर हम आपको बता दें, लेकिन जल्दी से ऑप्शन दीजिए, हम थोड़ा वेट करते हैं, आप लोगों का वेट करेंगे। शायद आपने जो है आनंद को दे रहे हैं, स्थल बाहु को दे रहे हैं, भद्र बाहु को दे रहे हैं, लेकिन जमाली को किसी ने ज़्यादा नहीं दिया है, हैं? तो इसका मतलब ये है जमाली सही आंसर है। जमाली थे भगवान महावीर के प्रथम शिष्य। इसकी बड़ी अच्छी स्टोरी है, कभी हम सुनाएंगे। जमाली आंसर सही है। next क्वेश्चन आ जाइए। प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? महाकश्यप, महापंडित, अजातशत्रु या आनंद? यहाँ पर प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? शायद आपको पता होगा कि भगवान बुद्ध के देहांत के बाद जो उनके स्पीच थे उसको यादगार बनाने के लिए स्मरण पर आधारित, जो श्रुति पर आधारित इनका प्रथम संगीति, संगीति से तात्पर्य कॉन्फ्रेंस होता है, सम्मेलन होता है। प्रथम बौद्ध संगीति, ध्यान रखिएगा, अजातशत्रु के, अजातशत्रु के शासन में आयोजित किया गया था और इसकी जो अध्यक्षता कर रहे थे वो थे महाकश्यप पंडित। पंडित महाकश्यप इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। साथियों, इसी तरह से आपको जो है स्टोरी याद करना है। कौन बुद्ध के जीवन काल में संघ प्रमुख होना चाहता था? कौन बुद्ध के जीवन काल में संघ प्रमुख होना चाहता था? उपाली, देवदत्त, महाकश्यप या आनंद, उपाली, देवदत्त, महाकश्यप या आनंद। कौन बुद्ध के जीवन काल में संघ प्रमुख होना चाहता था? सही आंसर आप जल्दी से दीजिए। हम इसका सही आंसर बता रहे हैं देवदत्त। देवदत्त बुद्ध के जीवन काल में संघ संघ प्रमुख होना चाहता था। ठीक है, आइए देखते हैं next क्वेश्चन। next क्वेश्चन है, वासुदेव कृष्ण की पूजा किसने सर्वप्रथम प्रारंभ की? वासुदेव भगवान कृष्ण की पूजा किसने सर्वप्रथम प्रारंभ की? सातवंतों ने, वैदिक ऋषियों ने, तमिलों ने या मीराबाई ने? किसने वासुदेव श्री कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम प्रारंभ की? शायद आपको पता होगा, स्टोरी जानते होंगे तो। यहाँ पर वासुदेव श्री कृष्ण की पूजा किसने सर्वप्रथम प्रारंभ की? सातवंतों ने, वैदिक ऋषियों ने, तमिलों ने या मीराबाई ने? इसका सही आंसर आप जानते होंगे, थोड़ा सा कठिन है, लेकिन पुराने जमाने के लोगों को भी पूछोगे तो कंफ्यूज खा जाएंगी। इसका सही आंसर हम आपको बता दे रहे हैं दोस्तों, सातवंतों ने वासुदेव श्री कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम प्रारंभ की थी। ये आंसर सही है। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। बौद्ध शिक्षा का केंद्र स्थल था तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला या उज्जैन। बौद्ध शिक्षा का केंद्र स्थल था तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला या उज्जैन। सही आंसर शायद पता होगा। हम एक वीडियो जरूर बनाएंगे गौतम बुद्ध के ऊपर और महावीर स्वामी के ऊपर, बुद्ध धर्म के ऊपर और जैन धर्म के ऊपर अलग-अलग एक वीडियो जरूर बनाएंगे। ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर विक्रमशिला था। बौद्ध शिक्षा का केंद्र स्थल विक्रमशिला था दोस्तों। सी आंसर सही है। इसी तरह से अध्ययन कीजिए। हैं, यदि महान बनना है तो महान कार्य करना पड़ेगा, तो इसलिए ये महान कार्य है। तो आइए next क्वेश्चन देखते हैं। next क्वेश्चन, भारत में प्राचीन बौद्ध विहार है उदंतपुरी, नालंदा, विक्रमशिला या भाजा। कहाँ पर है? भारत में प्राचीन बौद्ध विहार है उदंतपुरी या नालंदा या विक्रमशिला या भाजा। कौन सा सही आंसर है? भारत में प्राचीन बौद्ध विहार का नाम क्या है? उदंतपुरी, नालंदा, विक्रमशिला या भाजा। ये चारों बौद्ध विहार का नाम है, याद रखिएगा। लेकिन प्राचीन बौद्ध विहार की बात कर रहे हैं हम जो है, तो ध्यान रखिएगा इसका सही आंसर हो सकता है, जहां तक मुझे लगता है कि नालंदा था, प्राचीन बौद्ध विहार नालंदा था। ये थी हमारी 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट current affair. साथियों ध्यान दीजिएगा। और और दोस्तों को शेयर कीजिएगा, नोट्स बनाइएगा, खुद देखिए, दूसरे को दिखाइए और महान बनिए, दूसरों को महान बनाइए। ये हमारा मोटो है इस चैनल का, यानी कि गांव गरीब छात्रों को ये लाभ पहुंचे, ताकि आपके माध्यम से वहां तक ये वीडियो पहुंचे और वो घर बैठे काम करते हुए जो हमारे गृहिणी माँ हैं, बहनें हैं, वो भी अपने घर गृहस्थ को संभालते हुए वो भी ज्ञानवान बने। इसी उद्देश्य के साथ में हमने इस वीडियो को बनाते हैं रोज प्रतिदिन 10 बजे और 12:30 बजे। दो प्रोग्राम जरूर देखिएगा। एक 10 बजे प्रोग्राम चलता है सामान्य ज्ञान का और 12:30 बजे चलता है current affairs का, और फिर रात्रि 8 बजे लाइव क्लास चलता है ugc net और jrf क्लियर करने के उपाय। साथियों, आपको कैसा लगा जरूर कमेंट्स बॉक्स में लिखिएगा। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय Bharat, bye bye, see you.